हलो दोस्तों रमश्कार जोहार सस्रियाकाल अदाब कैसे आप लगशब सब टिक टाक आप सभी को तह दिल से दोस्तों इस हैसर में स्वागत है मेरी आवाज आपने पहुंच पा रही है हाँ पहुंच पा रही होगी हम लोग देख रहे हैं दोस्तों जैसे सिजियल बेज़्ट पर मैठ्स का कोशन में कवर कर रहा हूं और इसमें आप देख पा रहे होंगे जो टॉपिक होगा हम लोग का कंपॉण इंट्रेस्ट यह टॉ सेकेंड यह दो साल पर अगर बेज़्ट कुछ भी दिया रहेगा तो कैसे आप निकालेंगे यह मिन आपको जनकारी दिया आपको हाँ पर और कोई समसे हाँ पर आपको नहीं आ रही होगी है ना तो उसी वीडियो के कुछ अंस बच गया है मैं पहले उसको डिस्स करोंगा और उसके बाद मैं आपको लेके चलने वाला हूँ तीन साल पर बेस्ट कोशन कैसे यामे कुछ हैगा है ना तो फर्स्ट वीडियो का कुछ अंस बचा हुआ था मैं पहले उसको डिस्स कर लेता हूँ और देन उसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ इसके जो next concept होगा based on 3 years उसपर मैं बात करूँगा तो चलिए बिना देर के वे आज की class को start कर रहा हूँ और उसमें देखिए कोशन हमारा क्या बन रहा होगा तो दोस्तों अभी तक हमने देखा क्या कि R1, R2 और R3 या R1, R2 और R2 दिया रहेगा फर्स्ट येर और सेकेंड येर के लिए उसकेस मे हम लोग क्या करते हैं यह मैं आपको समझाने का प्रयास किया था और आपने समझ भी क्या होगा उसको लेकर आप समझे ध्यान से दोस्तों यहाँ पर क्या जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक सेकंड हम लोग का topic है दोस्तों compound interest compound interest देखो फर्स्ट वीडियो में तोड़ा टाइम ले लिया था मैंने आपको basic समझाने के लिए है लेकिन यहाँ पर आपको समय नहीं लगेगा authentically आपको समझाने का प्रयास करेंगे इसका genuine जो concept होगा what this is करेंगे और फिर दिन आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे यह second video रहा होगा हमारा second part तो देखो हम लोग क्या सि जिए R2 हमारे पास मलने जिए 4% है इस परकार से रहेगा तो मैंने आपको बताया क्या कि यहाँ पर CI SI निकालने के लिए कुछ नहीं करना है 3 प्लस 4 और 3 गोने 4 बटा 100 करके यह CI निकाल देंगे तो दोस्तों यह हमारा निकलेगा CI और यह निकलेगा 437.12% दोस्तों इसमे परकार से मैं पेशले वेडियो आपको समझे का प्रयास किया था और मुझे पुरा उमीद है कि आप इस चीज को समझे जरूर होंगे क्या मैं सही सोच रहा हूँ? तो चलिए अब बात करता हूँ इसी परवेश्ट फ़ड़ा और प्रस्ट जो कि यहां को पाइंट इवी से आपके लिए अगलेबन साभीत हो सकता है दोस्तों आप यहां पर देख पार होंगे क्या? कि हमने आपको रीट को अलग अलग रखा अगर हम आपको यह गह दे यहां से समझेगा यहां पर कि अगर रीट मैं ले लेता हूँ 2% और टाइम ले लेता हूँ 2 साल ठीक है? प्रिंस्पल ले लिया आगर मानलेजिए 10 जर हमने प्रिंस्पल ले लिया हमने 10 जर रुपई है यह रुपीज में है 10 जर रुपई हमने प्रिंस्पल ले लिया यह प्रिंस्पल 10 जर रुपई है रेट 2% है टाइम 2 साल है तो आप निकालो CISI का अंतर इसे हैं इसाई का अंधर निकालो कि मंदरी से बताना है कि आप इस कोशन के लिए गई करेंगे जो सुरु से करतियार है कि आप 2% का मान मतलब 1 बटा 2 बटा 100 रखेंगे और 1 बटा 50 तो आ तो जाएगा आप प्रिंस्पल यहां रखेंगे इमांट यहां रखेंगे सब के सब करेंगे 50 यहां प्रें 50 यह 50 तो यह 50 आतो जाएगा लेकिन दोस्तों यह थोड़ा घुना भाग करने में आपको दिक्कत करेंगा आप उसे परकार सेकर मान यह 3% देंगे हम तो 3 बटा 100 करेंगे तो 3 बटा 100 करेंगे तो 100 यहां करेंगे और 103 यहां करेंगे तो 3 बार करेंगे और 2 बार करेंगे तो पेचिदा हो जाएगा तो आप उसे कैसे बचें तो बचने के लिए दोस्तों मैंने आपको अपी जश्ट बताया कि इसका rule क्या है कैसे इस्तेबाल करते हैं लोग तो देखो यहाँ पर हम लोग जब भी 2% 3% 4% 1% 6% इस परकार से कुछ दिया रहे है rate है न तो हमें 2 साल के लिए CI निकालना हो बात को समझ रहां से जिससे time दिया अगर 2 साल दिया है तो time अगर 2 साल दिया इसका मतलब यह कह रहा है कि आपको दोनों साल सेम रेट रहेगा कौन सा रेट 2% है तो 2% ही रहेगा तो रूल तो आप जानते हैं अच्छे से तो रूल जानते हैं तो क्या करेंगे CI निकाल दो आप तो 2 पलस 2 और 2 एंटू दो बाटे में 100 यह कर लो आप तो यह बन जागा हमारे पास कितना 4 और 0,4% बनेगा 4.04% यह बनेगा 4.04% बनेगा क्यों चुकि हमारे पास रेट 2% है और यह R1 भी 2% है R2 भी 2% है दोनों साल के लिए हमारे रेट जो है सेम रेट पर काम करेगा तो CI का रूल क्या हो जागा 4.04% बनेगा ठीक है अब बताना दोस्तों यह पर क्या कि हमें अगर आपको निकालना क्या है CI SI का अंतर निकालना है तो CI SI का अंतर निकालना हो एमांट निकालना हो कुछ भी निकालना हो सब के सब निकाल सकते हैं अब बताओ कि 4.04 में यह हो जागा हमारा पूरा का पूरा C i लेकिन 4 क्या है तो S i और point के बाद दोला जो value है 0.4 वह क्या कहलागा दोस्तों हमारा C i s i का अंतर तो हमसे ही तो पुछ रहा है तो C i s i का अंतर निकालने के लिए मेरे पहरे साथियों आपको क्या करना है कि जो principle आपको दिया है 10 रुपया उसी 10 रुपया को आप यहां मेंसन कर दिजिए और इसका 0.4 परसेंट आप निकाल दिजिए तो point के बाद 2 आंख है तो 2 0 और शिपका दिजिए यहां पर आप आप दोस्तों यहां पर करो क्या कि यह आपका हट जाएगा यहां से तो यह बनेगा आपका 1 2 3 4 1 2 3 4 और 4 से गोना करेंगे तो कितना आएगा चार रुपया यह कहला का स्याई साई का अंतर बस यही समझना था आपको आप ध्यान से नोट कर लेजिएगा अगर एसाई पुछता अगर एसाई पुछता तो मैं क्या करता आपको दोस्तों 0.00 मैं सिर्फ 4 निकालता है हाँ पर सिर्फ 4 परशन निकालता है एसाई निकालने के लिए और 10.00 का 4 परशन आपको पता होगा दोस्तों 4 सरफ यह 10,000 रपाई है अगर मैं निकालता 4% तो यह 2,0 करता है तक इतना आता 4,000 रपाई है और यह हमारा बनता S I है ना बस यह बात को समझना है आपको अगर बाइदे वे Amount पूछ दे आपसे Amount पूछ दे तो Amount के लिए क्या करेंगा हम लोग तो Amount के लिए क्या करेंगे हम लोग, Amount निकालने के लिए जो आपका CI है उसी को जोड़ो आप 100 में तो 10,000 का आप निकाल देख 104.04% यह करना होगा जो CI दिया उसी को आप 100 में जोड़ेंगे 104.04 आजाएगा और वह कहलाएगा आपका Amount तो Amount कहलाएगा तो Point % का मतलब 100 और Point हटेगा 2-0 और आजाएगा यहाँ गुना कर देंगे बलो और देख पार होगे बलो क्या यह आजाएगा 0.04 यह आजाएगा तो यह हस देखे 2-0 और 2-0 4-0 हमारा कट रहा होगा 1-2-3-4 1-2-3-4 गुना करेंगे कितना जाएगा 10,404 रुपईया यह कहलाएगा हमारा Amount कोई समस्या किसी बच्चा को यहाँ पर 2 साल के लिए हो रहा है साब बच्चा को 2 साल पर बेज़ अगर कुछ भी कुशन पूछाएगा आपको इसी परकार से देखना है कि रेट आपको किस परकार साब को कापने बोल रहा है ठीक है, very good आगे मैं एक कोशन लेता हूँ suppose मैं ले लिया यहाँ पर रेट 3% यह ले लिया रेट 3% टाइम लिया 2 साल टाइम लिया हम लोग 2 साल लिये टाइम लिया मैंने 2 साल यहाँ पर कोई समसे किसी बच्चों को नहीं होनी चाहिए ठीक है मैं C.I. ले ले लेता हूँ C.I. ले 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 लेता हूँ इतना रपिया 6.0, 9.0 रपिस आपको कुछ निकालना क्या है एमाण निकालो या प्रिंस्पल निकालो या C.I. स.I. कंतर निकालो यह आपको दिया रहेगा C.I. स.I. कंतर पुछ देगा प्रिंस्पल पुछ देगा इस परकार्श पुछ भी देगा तो कैसे निकालोगे आप यान देजेगा मैंने यहाँ पर चु लिखा आपको इधर लिख दे रहा हूँ ताकि आपको याद हो और आप अच्छे सनोड कर पाएं आपको निकालने क्या दिया हूँ मैं आपको प्रिंस्पल निकाल दो एमाउंट निकाल दो और C.I.S.I. कंतर निकाल दो तो दोस्तों आप क्या करेंगे देखो आप यह बार बर आपको या त्रोटने के जोरत नहीं पड़ेगा इसे 2% को आप यह बार बर कितना करोगे आप 2 पलस 2 दो कुने 2 करने के जोरत आपको नहीं करना पड़ेगा इसका मैं एक शॉटकट दे रहा हूँ आपको जो हर जग आपको काम करेगा ध्यान से नोट कर लिए कि चार्ट में देरा आपको जो आपको हर जगा काम करेगा जैसे मैंने यहाँ पर ले लिया rate और यहाँ पर ले लिया हम लोग CI यह हो गया हमारा CI कोई समझे कैसी बच्चों को अगर हैं बात करता हूँ rate अगर मालों जी 2% लेता हूँ तो पहले कुछी नहीं करना है पहले इसको square करो अगर A% दिया है तो A का square करो और यहाँ पर 2 A करो बात को समझना अगर यह 2% दिया है तो 2 कैसपर कितना हो जाएगा 0,4 देखो जब भी square करो स्कार करने के बाद अगर single digit आएगा तो 0 लोगा करो उसको double कर देना तो क्या करेंगा हम लोग यहाँ पर 0,4 करेंगे 0,4 करेंगे और 2 दोनी के 4 यह % आजाएगा यह क्या आजागा दोस्तों हमारा % आजाएगा अगर मैं बात करता हूँ 3% के लिए तो 3 के square के लिए बनेगा 9 तो 9 नहीं बोलेंगे 0,9 बोलेंगे और 3 दोनी के 6 यह 3 दोनी के 6% उसी परकार से अगर मैं लेता हूँ 4% तो 4 के square 16 हो जाएगा दोस्तों और यहाँ पर 4 दोनी के 8 अब यहाँ पर 0 क्यों नहीं लगा रहे है चुकि यह double digit में आ गया है इसलिए 0 नहीं लगा रहे है मैं 5% लेता हूँ दोस्तों अगर तो 5 के square 25 और 5 दोनी के 10 तो यह सब rule अगर आपको पता है तो एकजाम में यह जो plus minus यू कर रहे थे आप यह rule इसका इस्तेवाल करने का वसकता आपको नहीं पड़ेगा यह आपको नहीं पड़ेगा यह बस ध्यान रखा अगर मैं लेता हूँ 6% तो 6 के square 36 और 6 दोनी के 12 यह इस परकार से बनेगा 12 बात तो समझ रहे हैं तो यहाँ पर हम यह समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि आपको रटने क्या वसकता नहीं है देखो मेरे भाईव मैं पहले आपको 2 साल पर समझा लेता हूँ 2 साल अगर समझ जाते हैं तो फिर मैं आपको लेकर चलूँगा 3 साल पर मेरे टार्गर्ट यह है कि तीन साल में आपको थोड़ा आगे चल कर से बता हूँ 2 साल पर बेश्ट कुछ भी कुछन कुछ हैगा तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा आपको यह सब अप्रोच आपको ध्यान में रहना चाहिए इस-6,7,8,9 जीतना करना चाहे आप कर सकते है तो मैंना अगर लिया 2 % पर गए दो का सफ़ार करो 4 आगा तो मैं चार लेता हूँ तो 4 का सफ़ार 16 लिख देंगे और 4 1 2 की आठ पांस लेता हूँ तो पांच के सुर पचीस और पांच दोने के दस इस सब के सब आपका rate निकल रहा है आप एक बाव बता ना कि यह पूरा का पूरा value आपका CI है यह value क्या SI है और यह value क्या CI SI का अंतर है यह सब में काम करेगा लेकिन 10 से चेज़े थोड़ा सा अलग होने लगेगी है ना मैं उसको करूंगा जैसे समझेगा अगरे बात करते हूं यहां पर क्या कि हमारा rate सब्सक्राइब यहां पर 10% रहता है या 11% रहता है तो 11% अगर रहेगा तो 11 के स्कार 121 और 122 तो अब यह नहीं कह सकते हैं कि 30 हमारा 21 हो जाएगा तरी 30 हमारा क्या SI बन जाएगा और 0.21 हमारा CI SI का अंदर कह लाएगा नहीं क्यों कि इसमें मैंने कैरी फरवड किया है 10 से कैरी फरवड होना इस्टाट हो जाएगा अपका दोस्तों ठीक है तो यहां पर अगरा आप माल यह लेते है 11 और यह 11 और 11 गोने 11 बटे में 100 दोस्तों यह 22 आ जाएगा और यह हमारे पास 1.21 आएगा तो यहां दोने का 22 तो फिर इसके में कैसे मालम चलेगा हमें तो दुड़ो आप क्या करेंगे इसका जबल करेंगे एक गारदुनी के 22 के लावा जो भी एक्ष्टा बचेगा वो सबके सबके आला है का आपका साई-साई-क अनतर जैसे मैं हाप लेता हूं सापोच 12 के 144 वन कर लेंगे 12 दे 24 25 तो इतना परशंट हो गया आप यह सूचो कि 12 दुने के 24 तो 24 जो एक्स्ट्रा होगा वही C.I.C.I. का अंदर कहलाएगा और यह 25.44 जो है वह कहलाएगा हमारा C.I.C.I. कहलाएगा कोई समस्या किसी बच्चों को नहीं तो मेरे पहरे साथ यह इतना करन पर जैसे कि आप को समफ देख पा रहे होंगे हम लोग क्या कि rate में लिया हूँ आपर सबोच rate लिया था कितना 3% time लिया था 2 साल लिया था time लिया था मैंने 2 साल और principal मुझे निकालना था amount निकालना था और principal दिया हूँ था आपको निकालना था कितना 6090 रुपीज यह आपको दिया हुआ था CI SI के अंदर भी निकालना था कैसे निकालें हम लोग तो बस तरह दिखेंगे यार हम लोग दो 3% दिया हुआ है तो 3 के स्कार 9 करेंगे और 3 दूनी के 6 तो CI सीधे निकालेंगे क्या 6.09% यह हमारा CI कहलाएगा हमें दिया क्या हुआ है CI दिया हुआ है तो इतना कमान हमारे पास है 6090 रुपीज आपको दिया हुआ है हमें निकालना है प्रिंस्पल तो प्रिंस्पल कैसे निकालें है 100% निकाल दो आप अब जिसमें यहां से हटाया मैं पॉइंट को कर हटाया दोस्तों यहां पर क्या तो यह आ जाएगा हमारे पास 09 और यहां पर 100 आ जाएगा क्यों चुकि नीचे से दो आंग खाटेगा पॉइंट के बाद तो नीचे पर 100 लग जाएगा तो आप देखना यहां पर क्या दोस्तों कि यह और यह हमारा कड़िया दस बार में तो दस पर कितना जिरो दो और दो चार जिरो दो और दो चार जिरो यह कह लाएगा हमारा क्या प्रिंसपल कह लाएगा प्रिंसपल हमारा क्या कह लाएगा आपका एक लाख रुपईया एक ल 106.09% आ जाएगा और इस परकार से करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा परसेंट का मतलब 100 और यह हटेगा तो 100 नीचे और आ जाएगा कुछ नहीं बस दो साल में आपको इदना कर लेते हैं तो उस पर आपको जाड़ा करने कर सकते नहीं है तो फर्स्ट वीडियो का कुछ पार्ट बचागवा था मैंने उसको कभर किया और अभी मैं लेके चल रहाएगा आपको based on 3 years first तो based on 2 years पर मैं समझाने का प्रयास किया हूँ मुझे उमीद है आप मेरी बात को समझ पाय होंगे और बाइद वगर आप नहीं भी समझ पाय होंगे तो कोई बात नहीं आप इसको वीडियो को एक बार दिवार जरूर देखें उमीद करता हम आपको समझ में आएगा और अगर आपको समझ में नहीं आती है तो फिर मैं कोशन की माध्यम से समझाने का प्रयास करूँगा आपको और भी अच्छे से आपको समझ में आएगा बर्स पेसंस को रखना थ्यान से और काम करते चलना आप पेसंस आपके लिए बहुत माइन रखता है दोस्तों यहां तक कोई समस्य किसी बच्चों को मैं आपको रिकॉल कर लूँ अभी तक मैंने आपको क्या क्या बताया जब आपको प्रिंस्पल एमांट और सियाई के बिच रिलेस्टन इस्टेबलेस करनी हो तो simply मैंने आपको बताया किया किमालने जी अगर आप 12.50 का rate लिए है तो 1 by 8 होगा प्रिंस्पल और यहां एमांड करेंगे प्रिंस्पल और एमांड करेंगे प्रिंस्पल और एमांड करेंगे तो 8 और यह 9 बनेगा time 2 साल दिया है तो यह इस परकार से पहले आपको मैंने समझाया दूसरी पर मैंने बताया कि आप क्या करो 8 के स्पार 64 हो जाएगा आप इसको break करके इस परकार से लाओ और यहां से यह लाओ दूसरा मैंने concept यह दिया किस तरह मैंने आपको यह दिया कि rate अगर मालने जिए अलग अलग हो rate आपको अलग अलग r1 आपको मालने जिए x% है r2 हमारा y% है है न उस case में क्या करेंगा दोस्तों तो x plus y y में xy by 100 इस सब को आपको memorize करना पड़ेगा किस रूप में क्याम करना है यह आपको समझाया चौथा मैंने आपको यह बताया कि rate सेम रहेगा rate आपका सेम रहेगा लेकिन rate इस पर कर्स दिए रहेगा दो परसन तीन परसन परसन पांच परसन छे परसन आट परसन एक ग्यारफ़शन उस case में आपको दो साल तक repeat करना होगा तो दोस्ते मैं आपको rule दिया क्या कि a square और यहाँ पर करना 2a है न और यहाँ निकलेगा क्या हम ऐसा ci निकालेगा मैं आपको समझा रहा हूँ जैसे यहाँ पर मैं आपको यह बताया यहाँ पर rate लिया यहाँ पर rate लिये और यहाँ पर हम लोग ci लिये जैसे कर मैं बात करता हूँ x percent तो पहले क्या अगर ना x square और यहाँ पर 2x करनी है जैसे 3 अगर दिया है 3 का square 9 तो 0 9 लिखेंगे 3 2 निके 6 लेंगे यह अगर यहाँ पर दिया 5 तो 5 किसकर 25 और 5 दोने के 10 पचीस तो दोस्तों 10 पचीस में 10 जो हुआ SI है 0.25 वह CI SI कंतर है और यह पूरा का पूरा जो है दोस्तों क्या है आपका CI है जो उपर में लिखा हुआ तो चार चीजे मैं आपको समझाया हूँ 4-5 चीजे और मुझे उमीद है कि आप मेरी बात को ज़रूर समझ पाए हूँगे थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा और पेसंस के साथ आपको टिक कर मेहनत करके आपको लगना पड़ेगा दोस्तों तो चलिए अब मैं आपको लेगे चलता हूँ इसको तिसरे बरस पर यानि तीन बरस हों है based on 3 years जब आगर आपका rate तीन साथ क्ले अफ़ए के बल होगा based on 3 years जब स्याइश साई का जो कोशन सहुगा based on 3 years होगा उस case मुझे क्या करनी पड़ेगी तो आये मैं स्टार्ट करता हूँ आपको जास से एमांट डेता हूँ 26,620 रपईया, यह ले लिया, टाइम ले लिया, तीन साल, ठीक है, आपको निकालना है CI, पहले हम आपको CI निकालना सिखाते हैं, इसके अलावा कुछ और पुछेगा, तो हम क्या करेंगे, वही करेंगे जो करते आ रहे हैं, तो प्रिंस्पल एमांट और CI अगर निकालना हूँ, तो मैंने बते हैं था कि सबसे बेहतर तरीका क्या माना जायागा, तो आपको यहाँ पर समझना है, रेट मैं ले लिए आपको 10%, टाइम तुम्हें आपको दो दिया 3 साल, तो दोस्तों आप यह समझेंगे क्या, कि हमारे पास रेट जो है, वह दिया 10%, रेट के नदिया है, 10% हमें दिया हुगा है, तो 10% का मान क्या होता है, एक बढ़ी 10, तो दोस्तों आप करो क्या कि देखो यहाँ पर आप रगदो principle, यह होगया आपका principle, और यहाँ पर होगया हमारा क्या amount होगया, 10 है, तो आप यहाँ पर करो 10 और यहाँ पर करो 11, 1000 और यह आजाएगा 1331 तो दोस्तों यह हमारे पास है प्रिंस्पल और यह हमारे पास क्या है इन दोनों का जो बिच का डिफेंट्स वरकालागा हमारा से आई फर्स्ट मैंने यही बताया था आपको याद होगा साथ मैं हर एक रूल फिर से रिपेट करूँगा लेकिन वह था दो साल के लिए और यह था कितना तीन साल के लिए सब ही रूल फिर से रिकॉल होंगे लेकिन आपको समझना पड़ेगा शुरुवात से तो शुरुवात मैं यहां से ही किया था, याद करेंगे तो, यहां से मैं आपको स्टार्ट किया था, इस रोल के माधियम से, तो देखो जी यहां पर आप की दिया क्या हुआ है, तो हमें यहां दिया 26620 रुपईया की एमांट दिया है, एमांट कितना है, यह है, तो हम यह र करेंगे तो यह आ जागा हमारा बेजर पर यह यह यानि प्रिंसिपल कितना निकलेगा हमारा बेजर निकलेगा अगर मैं C I की बात को दोस्तों तो C I कितना यहाँ पर देख पार होंगे तो प्रिंसिपल निकलना हो या एमार निकलना हो और या C I निकलना हो यह रूल आपके लिए बरदान शाबित होगा राम बान की केस में आपको साम करेगा क्या मेरी आवाज मेरी द्वनी आप तर पहुंच पारी है मेरे पैर साथ ही हो सही है ना वेरी गुड आगे में लेता हूँ अब देख यही कोशन्स अगर नहीं बात करो तो कोशन्स केस से दिया रहेगा एक जामना एक निशी धन रासी 10% वार्षिक चकविदी ब्याज की दर से तीन बरसों में 26,620 रुपईया हो जाती है तो भा धन रासी गयात करें और साथी साथ उसका चकविदी ब्याज भी गयात करें ऐसे रहेगा इस परकार से दिया रहेगा तो दोस्तों पहले आपको यह बेसिक समझ में आ जाता है फिर काम करने में कोई दीकत आपको नहीं है इस परकार से काम कर सकते हैं और आपको अगर लगता है कि यह तरीका मेरे लिए जशाई नहीं है तो इसका एक तरीका में और दिया था शुरू आत्मियाद होगा इसका बेसिक कॉंशिप जो कि आपको में बताया था कि यहाँ पर एमाउन अगर निकालना हो तो पी 1 प्लस आर भी हंटे टुदी पॉर एंड का जब इस्तवाल करेंगे तो भी एंसर यह आ जाएगा क्यों आ जाएगा कैसे आ जाएगा देखिए हमारे पास यह दिया हुआ है 26620 रुपय तो एमाउन के निके यहाँ पर रखिएगा 26620 रुपय रखिए आप प्रिंस्पल नहीं पत बार बटे 10 बंतब 331 बटे में 1000 आ जाएगा यह कटेगा 20 बार में तो पी कमान हमारे पास कितना हो जाएगा 1000 गुने 20 यानिकी 2000 तो क्या आप इस रूल के माधियम से भी तो बना पा रहे हैं तो रूल आपको छोड़ना नहीं है अगर किसी बच्चा को पढ़ाने का मौका म के लिए तो वह बच्चा tricky approach पर नहीं जाएगा वह बच्चा आपको इसी पर जाएगा अगर आपको समयाना पड़े तो किसी को इसलिए मैं कहता हूँ कि आपका basic approach जो होना चाहिए क्या हो तो आपको जानना ही चाहिए बाकी question बराने के लिए exam question solve करने के लिए trick approach लगावा क आपको इदीकत नहीं है लेकिन जनकारी की तोर पर आपको यह जुरूर आना चाहिए तो चलिए मैं दोस्तों आपको लेगे चलता हूँ अगले questions के और आगला question मारा कुछ इस परकार से mention होगा जैसे मैं ले लेता हूँ यहापर suppose rate मैं ले लिया साढ़े 12% rate लिया साढ़े 12% time ले लेता हूँ 3 साल time ले लिया आपको 3 साल ठीक है principle आपको दिया हुआ है 1924 याने 10,244 रुपईया आपको निकालना है amount rate time c.i.e. निकालना है ध्यान से देखें, question यहाँ से मैं start कर दिया हूँ इसके ठीक पहले मैं question करवाया हूँ जो कि आप देख पा रहे होंगे यह और second question मैं थर्ड यह मैं आपको बात कर रहा हूँ यह वाला question से हमें principal amount और c.i.e. पर मैं बात करूँगा दिन उसके बाद में आपको लेके चलूँगा अगले concept पर यहाँ समझेगा principal हमारे पास इतना रुपईया है rate हमारे पास यह है time 3 year से c.i.e. निकालना और amount निकालना है कैसे निकालोगे तो सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना प हो गया one by eight हो गया हाँ यह ना कुछ तो बोल दीजिए मेरे प्यारी अगनी वीरों क्या मेरी आवाज जब तो पहुंच पा रही है तो एक वारा आप हाँ यह ना कुछ तो बोल दो कि समझ मारा कर नहीं आ रहा अगर आ रहा तो बहुत अची बात है नहीं आ रहा तो आप ज आ रहा कि दूशल के लिए लें टाम हमार पास क्या दिए दोस्तो तो मैं क्या करणगा इस ही तो क्यों कर दूंगा यह हमारे लिए क्यों हो जाए यह उसक तीन बार कुना कर सकते हैं आ ठाट ठीन यह ना थिन पर रह três कह नो नो तीन कि हमारे पास principal का मान दिया 10,240 तो आप इस का मान रखो क्या कि 10,240 दिखाई दे रहा होगा कितना गुना है? 20 गुना तो 20 से आप यहां पर गुना कर दिजिए तो 20 से अगर आप यहां गुना करेंगे मेरे पैरे दोस्तों तो यहां आज आएगा 14, 58 और 10, सही है क्या? और यहां पर आजागा अंतर कितना इसका? 729 में 512, कितना अंतर आएगा? 200 चे कर लिजागा बढ़िया से ना और यह अब इस से गुना कर लेंगे तो कितना आजागा? 37 निके 34 और 2 निके 4 अंतर देखने ना बढ़िया से इस परकार से आप यहां पर प्रिंस्पल एमोंट और से निकाल सकते हैं 9-2, 7 हो जाएगा और 12-1, 7-5, 2 बिल्गुर सही है यह कोशन नमबर 2 तो क्या यहां पर समयने में कोई तकलिफ होई अभी तक? मैं फिर वही से स्टार्ट कर रहा हूँ जहां मैंने 2 साल को मैंने स्टार्ट किया था जहां से, जहां ता ड्रॉप किया इसको भी ले जाका होई पर ड्रॉप करना है मेरे को तो जहां से जर्णी मैंने स्टार्ट किया था 2 साल के लिए मैं 3 साल के लिए उहां से स्टार्ट किया हूँ और दिन उसके बाद R1, R2, R3 तक ले जाकर मुझे ड्रॉप करनी है अब बात को समझें यहां पर रहान से दोस्तों जैसे मैं एक कोशन और लेता हूँ एक कोशन जमान लेज़ें मैं रेट यहां लिए यहां 16.23% 16.23% यह लिए जैसे में जोज़ेंगे यहां 34,300 रपएय्या यह यह इमांट दिया हुए प्रिंसपल आपको निकालना है आपको C.I.V. निकालना है और आपको C.I.V. निकालना है जबकि आपको टाम दिया है दोस्तों कितنا? 3 साल यह आपको दिया है यह कोशन, बुलेगा कि एक निशी धन रासी, 16 पुर्णांग 2,3% बार्सी चकविदी ब्याज की दर से, तीन बरसों में 34-300 रुपया हो जाती है, तो भा धन रासी गयाद करें, और साथे साथ चकविदी ब्याज भी गयाद करें, यह कोशन आपसे मेंशन करेंगा, यह कैसे करोगे आप, तो मेरे प्यारे साथ ही हो, जैसे कि आप जानते हैं, कि हम लोग रेट को कवर करते हैं, रेट हमारे पास क्या है, 16 to by 3% हमारे पास रेट है, यह रेट है, तो इसका मतलब क्या हो गया, 1 by 6, हमारे पास प्रिंस्पल और एमोंड की बात कहाँगा, तो 6 और यह क्या बनेगा, हमारे पास 7 बनेगा, तो दोस्तों, आप यह को पता है, कि 6 और 7 यह, एक साल के लिए काम करता है, लेकिन हमारे पास टाइम किता दिया है, 3 साल, तो 3 साल दिया है, तो इसको क्यू करेंगे, और यहां भी क्यू करेंगे, तो यह बनेगा, 200 सोल और यह बनेगा, 3, 4, 3, हाँ यह न, ठीक है, अब आप यह ध्यान दो कि हमें दिया क्या है, दिया क्या है, एमांट दिया हुआ हुआ है, तो एमांट से कंपर कर दिजी, तो 341 उनिट कमान अगर हमारे पास दोस्तों है, 34,300 रुपई है, यह हमें दिय हुआ है, कितना गुना है, 100 गुना है, तो 100 से अगर आप इहां गुना करेंगे, साथ ही हो, तो 260 इन्टू 100, यानि कि कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, एक सेकेंड, 200 सोल पर डबल जिरुआ जाएगा, अगर मैं 100 से गुना करूं, तो, मैं CI की बात करूँ दोस्तों, तो CI कितना आ जाएगा, अंतर निकाले होंगे इसका, कितना है का अपका, 127 गुने, आप करो 100, तो कितना जाएगा, 12,700, 100 क्यों, चुकि हर जगा 100 से आप इन्ट में गुना कर रहे हैं, तो 12700 रुपय का कर लागा इसका, CI कर लागा, कोई डाउट किसी पर कार कि बच्चों को, आच तो बोल दिजिए, चले, बहुत अच्छी बात है, कोई समसे यहाँ पर किसी बच्चा को नहीं होने चाहिए थी, आगे बढ़ा जाए, उमीद करता हूँ दोस्तों, यह concept यहाँ पर समझ में आ होगा, तो दोस्तों, यहाँ पर इस concept में आपको अलिए, मैं यह बताना लेकिन इसके अलावा अगर कुछ पुछ दे, जिसे CISI कांटर, C.I. of second year, C.I. of third year, तो कैसे निकालोगे आप, इन सब चीजों पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तो मेरे प्यारे साथियों, अब मैं लेके चलने वाला हूँ, जो इसका second concept है, जो आपको जानना मैं वहाँ पर लेके चल रहा हूँ, कुछ भी कोशन कुछ हैगा सेही पर विस्ट, आपसे नहीं छूटेगा, मैं इतना कोशन में वर्क कर दूँगा आपको कि कोशन इसे बाहर जाही नहीं सकता है, बसरते कि आप वीडियो को सवात से आन तक देखिए, और ओभी मन से, skip कर कर नहीं, मन से देखिए, ठीक है, समझे यहाँ पर, मैं सपोज यहाँ लेता हूँ, rate लेता हूँ, दोस्तों, 12.5%, यह हमारा rate हो गया कितना, 12.5% हो गया, और time ले लिया है, यहाँ पर, 3 साल ले लिया है, कोई दिकत, CI, SI का अंतर मैं ले लिया, 7.5% अब मैं कोशन कैसे create कर रहा हूँ, इसके वे जनकारी में आपको दोंगा, मुझे नहीं पता कितना, देखो, मैं जो भी दे रहा हूँ, सब कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मैं कुछ सोच के ही दे रहा हूँ आपको, तो principle आपको निकालना है, दोस्तों, amount निकालना है, CI निकालनी है, CI of third year, यह निका पुछेगा नहीं आपसे, इतना आपको पुछने वाला नहीं है, कोई एक चीज़ पुछ देगा, principle निकालो, amount निकालो, लेकिन हम जानते सब हैं, दोस्तों, आप देख पार होँगे, हमारे पास, यह हमारे समर्य कोर्सन्स आपको दीख रहा होगा, principle, amount निकालना है, rate हमार और किसी पर बिश्ड़ आपको काम करना होगा, ci i nिकालना है, ci i3 यह निकालना है, ci i3 यह निकालना है, आप सेकंड यह निकालना है, सब कसम निकाल पाएंगे, तो आब बताओ कि जो मैं शुरुआत नहीं हम जो बताया, principle, amount और ci i nिकालने का तरीका, क्या उस पर बना सकते या आप नहीं बना सकते, क्यों? चुकि जब आप इस पर काम करेंगे 12.5 पर, तो 12.5 पर का मान होता 1 by 8, तो यहाँ पर 8 रखेंगे और एक यहाँ पर 9 रखेंगे, तो टाइमी अंगर तीन सल दिया है, तो हम यहाँ पर क्यों कर देंगे? यह प्रिंस्पल अमान निकलेगा, 512 और 729 निकलेगा, इन दोनों का बिज का डिफिरेंस का अगा लएगा, अमारा C.I का लएगा, तो या तुम्हें परिंस्पल निकल सकता हूँ, या C.I. निकल सकता हूँ, या M.R. निकल सकता हूँ, लेकिन इसके अलब सिय अफ 3rd year, सिय आफ 2nd year, इस सब कैसे निकलेगे? तो इसके लिए ही तुम्हें आपको बताने वाला हूँ, 2nd concept, आईए, बात को समझे, तो मेरे प्यारे साथियों, आप थोड़ा सा पेसंस दिखाओ, है न, थोड़ा सा पेसंस दिखाओ, आप सिर्वात से निक वीडियो को देखेंगे, जरूर समझेंगे कुछ ने कुछ, आपको कोई दिखेते नहीं होगा, सब कुछ समझ में आएगा, थोड़ा सा पेसंस आपको रखना पड़ेगा, तो आप कहा केजिए, कि देखो, साड़े बारा परशन हमारा rate है, तो इसका मतलब क्या हो गया, 1 by 8 होता है, 1 by 8, साड़े बारा परशन का मान हमारे पास क्या न हमें time किना दिया, 3 साल दिया हुआ है, time 3 साल दिया, मैं क्या करूंगा दोस्तों, 8 का Q कितना आ जाएगा, 512 बोलो न जी, 512 आ जाएगा, यहाँ पर आपका 512 आ जाएगा, कैसे आया, मैंने 8 का Q कर दिया, 512, यह वला 8 का Q, 512, ठीक है, और यह क्या सो करेगा मेरा, प्रिं पार्ट इसको रिभाइट किजिए, एक पार्ट, दो पार्ट और तीन पार्ट, ध्यान से समाझना, यह फिर गड़ पढ़ हो जागा फिर आपका, first part, यह first year, यह second year, और यह हो गया हमारा 30 year, तीन साल पर हम लोग बात करेंगे, तो तीन साल में जाएगे, उससे पहले में य यह one by eight आपने निकाला, हाँ यह न, first year का address आपने किता निकाल दिया, और आपको पहले सी पता है, क्या पता है, कि SI जो होता है, वो हर एक साल क्या होता, बराबर होता है, तो दोस्तों, यह 400 रुपया क्या हमारा, SI है, यह हमारा इस रोज में जो भी सो करेगा, वो SI को सो करे अब मैं आपको लेकर आता हूँ, दूसरे वर्स में, तो दूसरे वर्स में पैसा आपको यहां से आएगा, और उसके बाद कहां से आएगा, तो इस interest भी पैसा आपको यहां पर आएगा, यह दो जगा पैसा आने वाला है, पहले मुल्धन से पैसा आएगा, और फिर उसके इंट्रेस्स की पैसे यहाँ पर आता है दोस्तों इंट्रेस्ट कुब इंट्रेस्ट आता है तो 64 का आकर में 1 by 8 निकालता हूं कितने निकलेगा है और 512 का बाराग उन बैट कीतना निकलेगा चांकिलेगा यहाँ आया अब यहां से पैसा आ चुका है अब कहां से आएगा दोस्तों, तो interest कभी निकालना पड़ेगा, तो यहां से निकलेगा, जब 1 by 8 रुपीज देखे तो निकलेगा, 8 रुपाई है, यह दूसरे बर्स का हमें निकल गए, यह हमारा दूसरा बर्स हो कर रहा है, अब आते लेकर आपको 3rd year में, यहां पर आपको 3rd year यह दिख रहा होगा, यह आपका 3rd year है, तो 3rd year में गरा मैं जा रहा हूँ, 3rd year में लेकर, तो आपको मैं यहां पर करता हूँ 3rd year, तिसरे बर्स का अंतर है, ठीक है, तो तिसरे बर्स में पैसा कहां से कहां आएगा मेरे साथ ही हूँ, तो यह जो तिसरे बर्स में जो प पैसा में निकाल दिया मतलब में जो और जीन पैसा हुआ है यह आपका मुलधन है वहां से पैसा आ गया अब यह ध्यान दो कि 64 64 64 यह तीनों तीनों बराबर हुआ के नहीं हुआ यह दर्साता है कि हर एक साल का क्या सो कर रहा एसाई सो कर रहा है सिंपल इंट्रेस्ट हो कर रहा तेसा ही हर सल क्या होगा बराबर होगा तो तिसरे बर्स में पहले मैंने पैसा कहां से निकाला है यहां से निकाला है अब कहां से पैसा आएगा तो इंट्रेस्ट से इंट्रेस्ट निकाला जाएगा तो कहां कहां इंट्रेस्ट है तो तिन जग 1 x 8, 8 रुपए यहां रखतेंगे और दोस्तों यहां पे निकाले 1 x 8, निकाले निकाला है, 1 रुपए हमें यहां लिखते होंगा, बस यही बात को समय ही, सब का मैं 1 x 8 ही निकाला, 1 x 8, 1 x 8, और यह आपका 1 x 8, मैं आपको निकाला, दिहान से देखियागा मैं color आपको इसलिए change कर रहा हूं ताकि आपको यह मालूम चले कि जो yellow color है वो फर्स्ट यर के लिए white color है वो second year के लिए और यह जो green type color जो दिखाई दे रहा हुआ पॉन से अगलर के लिए पॉन से यर के लिए थर्ड यर के लिए यह आपको रिहान में रखना पड़ेगा दोस्तों तो हमने किया क्या है मैं उसके बारें कुरूप में रहा है रूपिया नहीं है यह क्या है यूनिट है अब देखो first year second year third year यह तीन स्याल तो मुझे लेके जा लोंगा तो पांस सो बारा का one by eight निकालूगा कितना आजाएगा चाऌसों रुपईया तो फॉर्स्ट य derivative में और कुछ कर नहीं है यहां तो कुछ नहीं करना है अब आते हैं second year में लेके तो second year में पहले यह यह दिखना आओगा कि मुलधन में पैसा कितना है तो पांस सो ब 400 का 9 by 8 निकालो 8 रुपई यहां तो second year का काम यहां तक मेरा finish हो चुका है अब आते हैं लगे आपको third year में तो third year में अगर आप बात करेंगे तो third year में आप देख पार होंगे दोस्तों यहां पर क्या है कि हमारे पास मुल्धन की रूप में 512 रुपईया है मैं यह समझाँगा कि मैं जानता हूँ कि compound interest में जो पैसे होते हैं मेरे पैर साथ यहीं वह interest कभी interest निकलता है interest अभी interest आपको निकला जायेगा तो कितनी जग़ interest पासे हुए हैं हमारे पास तीन जग़ interest हैं और तीन हो जग़ से पैसा कितना निकलेगा वही 12% मतलब 1 by 8 निकले कोई सबसे किसी बच्चे को नहीं तो अब यह को नोट कर लिए होंगे इसका कोई जवरत नहीं है अब जो भी पूछ रहा होगा उस सब के निकालोंगा बसरति कि आप पहले एक बार इसको मिटा देते हैं जो भी पूछेगा मैं सब के सब बता रहा हूँ कि सब किसब कि अपको द्यान रखना की आपको से यह साही का अंतर कितां पर लाशंगा साथा रुपए यहां पहली जिरता कि भूल मत जाओ इसको ध्यान रखना आपको लाश्म में एक्कुइट करने पड़ेगी अब मेरे पहरे साथ ही हो अब ये बताओ question हम से क्या पूछ सकता है question इससे ज़्यादा कुछ पूछी ने सकता है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ जान देज़ेगा पहले पहले आपको principal उसके बाद amount फिर CI फिर SI CISI का अंतर CI of third year CI of second year या CI of third year minus CI of second year ये पूछ सकता है आपसे बात को समझ रहे हैं सब अच्छे very good और क्या पूछेगा आपसे पूछेगा इन्हें से कोई एक भी लेकिन आप जान रहे हो सब कुछ सब कुछ आन रहे हो तो बेरे प्यारे दोस्तों आप ये बताओ कि हमारे पास पहले इस पर काम करने कोशिस करो आप कि यहाँ पर यह जो 64-64-64 दिखाई दे रहे हो क्या है SI very good ये पूरा value को अगर मैं जोड़ता हूँ ये प्रिंस्पल कुरूप में कितना है तो 512 रुपईया है 512 इनिट है ये वाले हाँ या ना 512 हो गया CI में बात करो दोस्तों CI कितना बन जाएगा आप देख पार होंगे हम लोग कि 64, 64, 64 तीन बार यूज़ करना है 8, 8, 16, 8, 24, 25 तो 64 में अगर मैं 3 से गुना करो 4, 12, 12, 12, 12 रुपईया ये ना आएगा जी और पलस में 25 योड़ दो तो ये बन जाएगा हमारे पास कितना 19, 21, 21, 27 27, 27 क्या कहलाएगा मारे पास CI कहलाएगा बोलो हाया ना जी ये हमारे पास CI निकल गया ठीक है मैं SI के अगर बात करूँ दोस्टो तो 64, 24, 24, 12, 12 और 12 ये आजाएगा अंतर में निकालो कितना निकलेगा एक का हाया ना मैं M1 के अगर बात करता हूँ तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये आजाएगा अपका कितना 729 आजाएगा 729 देखे 729 एक तो पांच दो 729 आजएगा CI of third year कोई बच्चे बताएगा CI of third year क्या होगा third year मतलब सिर्फ औसिफ ये वला समझ रहे है मेरी बात को third year जैसे बोलेगा तो सिर्फ तीसरे बर्स में इसका यूज़ नहीं करना होगा दूसरे बर्स वाला यूज़ नहीं करना है तो चाउसट आट बहातर आट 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 असी और एक एक यासी यहाँ पर राख देंगे एक यासी यह हो जाएगा CI of second year second year जैसे बोलेगा तो सिर्फ और सिर्फ कुण सा यह वाला रखना होगा तो चाउसट आट कितना आट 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 जाएगा 72 यहाँ बहातर इन दोनों का बीच का अंतर कितना का है एक का है बहातर कितना 9 का है 9 रख देंगे अब आप बतावों यहाँ पर ओ सिट फिर से करना पड़ेगा ना आ जाएगा वोला नहीं जाएगा ना दोस्तो मज़ुमीद है आप समाज पाए होंगे हाँ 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 कोई बात ने वो फिर से चला गया इधर ने आप वहां से देख लेना आप देखो मैं आपकी यह बताया था थोड़ा से स्कीप हो गी आपका तो आप जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैं आपकी यह बताया था कि यह 12.5 परशन हमारे रेट था तो हम लोग क्या देखे थे 512 यूनिट मैंने क्या कर दिया था इसको दोस्तों तीन पार भी डिवाइट कर दिया था यह 64 था यह 64 था यह 64 था हमारा और उसके बाद यह हमारे पास 8 हुआ था यहां पर आठ था यह 8 था और यहां पर एक था अगर देखेंगे बढ़िया से तो आपको मिल जागा यह सब चीजी आपको इंशन था हा या ना तो मैं आपको बताने का प्रियास किया था कि दूद्ध इस पर हमारे पास है कितना 512 और एमांट कितना है 729 है CI कितना है तो कितना आठा 277 आठा न बाबू और एक साइ 122 आठा आप देखे होंगे उसमें लिखा हुआ था CI SI का अंतर आप देखेंगे तो कितना आठा 25 आएगा देखो 25 आएगा CI SI का अंतर sorry एक सेकंड यह CI SI का अंतर होगा 25 CI तो क्या आपको दिया हुआ है तो CI SI का अंतर जो होगा हमारे पास हुआ होगा 25 रुपई यह होगा 25 रुपई यह 25 सीनित होगा CI of 3rd year और CI of 2nd year हम लोग यही देख रहे थे CI of 2nd year अगर मैं इस कंतर निकालू CI of 3rd year और CI of 2nd year तो यह हम लोग निकाल पाएंगे तो दोस्तों आप यह देखो कि हमारे पास 3rd year की बात करें मैं अगर 3rd year की बात तो 3rd year में कौन होगा यह वाला बात होगा मैं यह लिख वाया था 64, 88, 88, 81, 81, 81 आप यहां रख दिया होगे है न यह बात करेंगे तो बातर हो जागा यह बातर मैंने कर दिया था और CI of 3rd year और CI of 2nd year अंतर कितना करना होगा आप यह नो रख दिया होगा यह नहीं किया होगे बस यह करना था तो आप बताओं यहाँ पर कि दिया क्या होगा था तो मैंने कुस उबात में लिखा था कि CI of 2nd year का अंतर हमें दिया होगा था 57 रुपईया तो अब बताओं कि 25 युनिट का मन हमारे पास दिया 57 रुपईया तो एक का मन कितना होगा था 36 आप यहाँ गुणा करेंगे तो 30 आपको यहाँ भी करना पड़ेगा और जितना भी यह आएगा सब गुना करने को वा क्या कहलाएगा मारा answer कहलाएगा बोली यहाँ है न यहाँ पर 30 से गुना करेंगे यहाँ भी 30 से गुना करेंगे जितना भी आएगा वह सब कर्षा हमारा answer होगा तो यह जो आएगा भेलो दोस्तों हमारा क्या कहलाएगा 220 कह लाएगा 220 यह कह लाएगा अपका 0, 3, 6, 7, 1 21, 60 कह लाएगा यह होगा हमारा 0, 3, 3, 24 यह इतना हो जाएगा यह तो दिया हुआ है अगर मैं यहां से गुना करूँ दोस्तों तो 6, 51 यह कह लाएगा यह मैं गुना करूँ तो 5, 15, 12, 36 यह सब के सब क्या होगा दोस्तों सब के सब रूपीज में होगा यह सब के सब रूपीज में होगा नोट कर लेंगा सब अच्छे अच्छे से इसको तो मेरा कहने मतलब यहाँ पर यह है कि दोखो आपको एक्जाम में एक चीज पूछना पूछेगा लेकिन आप जान रहे हो सब तो कोशन किसी पर कर्च घुमायागा आप घुमोगा नहीं बसरते कि आपको concept अच्छे से कंठस्ट है और आप इसके बारे में जान रहे हो अच्छे से काम करने ठीक है? very good छले मैं एक कोशन और लेकर देखता हूँ जैसे यहां पर मैं लेता हूँ दोस्तों क्या? rate ले लिया suppose 10% rate ले लिया 10% time ले लिया 3 साल time ले लिया मैंने 3 साल CI, SI का अंदर मैं ले लेता हूँ 1550 रुपया तो बाकी आने चे जो भी आपको निकालना सब कर सम निकाल सकते हो principal निकालना है है न? और आपको मालने जे M.O.D. निकालना है CI, SI का या CI निकालना कुछ भी निकालना सब कर सम निकालो तो दोस्तों आपको जो करना है वह करना है इसमें कोई बात नहीं है बस ठोड़ा से काम करना कि आपको ज़्यदा लेखना ना पड़े देखो 10 परशन मतलब क्या हो गया हमारे? एक बड़े 10 तो एक बड़े 10 का मतलब क्या? 10 का पावर 3 करें कितना आ जागा? 1000 तो मैं यहाँ पर 1000 लिख दिया और यह कहलागा हमारा प्रिंस्पल बात को समझ पा रहे क्या सभी बच्चे? अब देखो तीन बार इसको काम करेंगे फर्स्ट यर, सेकेंड यर थर्ड यर ठीक है? तो आपको जो है न, वह क्या करना है? देखो, यहाँ पर रहे जिसे मालेजी कि 1 by, मालेजी हमारा 10 निकला तो अगर मालेजी यहाँ 1 by A मानते हैं यह क्या है? 1 by A है तो यहाँ पर रखना है A square, A square, A square यह होगा और यहाँ पर होगा A, यहाँ पर होगा A यहाँ पर होगा A, और यहाँ पर होगा 1 आप उच्छों कैसे होगा? देखना है? देखिए चुकि देखो, यहाँ पर आपका तीन बार आपका 0 है तो एक बड़ा 10 निकालेंगे तो एक 0 तो कटेंगा ही कटेंगा मतलब क्या आएगा? 100-100 आएगा फिर यहाँ से एक बड़ा 10 निकालेंगे बोलिए, फिर 10 तस आएगा और एक बड़ा 10 मैं निकालोंगे यहाँ पर ते किन्द निकलेगा? 1 निकलेगा क्या clear है क्या clear है? अब मैं इसी को समझा रहा हूँ यहाँ पर, इस सब चीज़े आपको practice करते करते आपको मालूम चल जागा, जैसे समझने हाँ आपर कि अगर मैं 1000 लेता हूँ प्रिंस्पल इसे प्रिंस्पल यहाँ पर हम लोग A है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा दोस्तों AQ कर देता हूँ, यहने मारा rule है अगर मेरा यहाँ पर A निकल गया तो उतना कौन निकता है, कौन इतना निकालना नहीं करना है बस यहाँ पर A स्कार मतलब 100 यह 100 यह 100, यह 100 यह हो जाएगा, फिर यहाँ पर क्या है A, मतलब कितना 10 एक वट दस, यही तो यह है ना हमारा एक वट दस, यहाँ पर भी कितना 10 यहां पर भी कितना 10 और यहां पर कितना 1 यह करके आएगा दोगो कैसे आएगा यहां से यह निकल गया आ गया जी ठीक है अब यहां से क्या करेंगे अब दोस्तों क्या करेंगे यहां से यह निकाल दिया मैंने यहां से यह निकाल दिया और यहां से यह निकाल दिया और यह प्रोसिस फॉलो करेंगे तो बहुत जल्दी अंसर ला पारे होगे आप लेकिन आप अगर चाहते हैं कि नहीं से हम पूरा अच्छे समझेंगे और मुझे समझा कर बनाईए तो फिर तरीका आपको वही इस्तमाल करना पड़ेगा जो मैं आपको बताते आ रहा हूं और उसमें स्वीड लाने के लिए अगर आप करेंगे तो प्रैक्टिस मांगता है और प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत जल्दी आप को स्वेंगे जैसे समझें ग्रहां से मैंने यहापर क्या किया दस लिया है दस का क्यों कर दे कितना आ जागा एक हजार अब देखो फर्स्ट येर के लिए पहले निकालेंगे एक एक पर दस निकाल दिया कितना आगा 100 रुपई आगा बोलो है ना एक हजार के पर दस रुपई आगया अब आते हैं सेकेंड येर में पहले है पैसा यहां से आगा तो एक हजार के पर दस कितना आ जाएगा 100 रुपई आप फिर से यहां पर नि चुकि interest कभी interest निकालना है मेरे को तो यहाँ पर निकालेंगे एक बट दस तो किया निकलेगा 10 रुपई है यहाँ से निकालेंगे बट दस तो 10 रुपई है यहाँ से एक बट दस ते कितना निकलेगा एक रुपई है वही आया कि नहीं है सबके हमें एक बाट दस निकाला हूँ एक बाट दस एक बाट दस और एक बाट दस लेकिन आप एकजामें इतना रो मत करने लगना एकजामें फटा बट रूल यूज़ करना कि दोखोपर में a square नीचे आपका a रहेगा और नीचे आपका क्या रहेगा that's all इस पर काम करेंगे एंसर बहुत चल दिया आएगा कोई समसे किसी बच्चे को नहीं होने चाहिए अब मेरे पेरस आती हूँ आप ये बताओ कि आपको दिया क्या क्या है आपको दिया क्या क्या है तो आप देख पार हों यहाँ पर कि हमें देने के केस में क्या क्या दिया हुआ है देखे जान से तो दुस्तों हमें दिया हुआ है क्या स्याई साई का अंतर स्याई साई का अंतर तो आप बताना प्रिंस्पल हमारे पास है कितना एक हजार एमांट कितना है 313 क्यों चुकि इन तीनों को जोड़ेंगे 100, 100, 300 और 10, 10, 20, 31, 31, 31 होगा तो 331 समारा जूटेगा इसमें ते कितना 313 बन जाएगा CI कितना है दोस्तों यहां पर कितना जागा CI आपका 331 SI कितना है 300 CI SI का अंतर कितना है तो यह हो जागा सिर्फ और सिर्फ 31 CI of 3rd year निकाल दो तो यह दोनों को जोड़ेंगे कितना जागा 121 किस आजागा बलिया हाँ न CI of second year पुछेगा तो हम यह निकाल देते नहीं तो आपको जो भी दिया है आप उसका value को बस रख दिजिए तो यह सही कंतर हमें दिया है कितना 1550 रुप यह तो मैं क्या करोंगा दोस्तों इसका मा करेंगे आपका answer आ जागा गुना करने को सकते नहीं है आप देखना जो भी आपको आएगा वह आपका answer आएगा क्या मझे गुना करना पड़ेगा का सम्मा क्या मैं यह गुणा करना पड़ेगा आप बोलता नहीं है बचलो चलो गुणा का मैं करता है यह आ जागा तीन जुरू लगा दो 15 जर यह लगा देंगे पांच पांच दें 15 इतना लग जाएगा यह गुणा करेंगे इतना जाएगा तो गुना करना आपका काम है यह कर लेना आप अच्छे से लेकिन मेरा काम तरहाँ पर प्रोसेस को समझाना और उमीद करता हूँ कि आप इस प्रोसेस को समझ पा रहे होंगे तो मेरे पहरे दोस्तों कुछ ही पुछेगा फर्स्ट तरीका था लेकिन यह तरीका मेरा किसी बच्चा को तनिक भी नहीं आने चाहिए थी अब रही बात कि मैं आखिर कैसे सोच लिता हूं सर कि यह इतना से कटेगा CISI का अंदर कैसे मैं सोचता हूँ तो याद करना मैं क्या सोचता हूँ यापर कि जब भी अगर हमारा rate 1 by x के किसमे आएगा rate को अगर मैं break करूँ और हमारा 1 by x के किसमे आएगा तो CISI का जो अंदर होगा ने मेरे साथी हो वो हमें 73x plus 1 होता है कितने साल के लिए है जब time दिया रहेगा 3 साल के लिए ध्यान देना सब बच्चे हाँ पर अगर मैं बात करता हूँ rate हमारे पास 12% है सपोज तो इसका मतलब कितना आगया 1 by 8 तो इसी 8 को क्या करो यहाँ पर कि 3 into 8 को रो प्लस 1 यानि कि 8,3 को 24,25 इसी 25 कमान मैं मनमी में सोच लेता हूँ कि 25 कमान क्या होगा जैसे मैं अगर लेता हूँ rate हमारे पास 6 into y3% है तो 1 by 6 होगा तो हम क्या करेंगे 6 या 3 into 6 कर देंगे प्लस 1 18 अवे कितना मनेगा 19 और 19 कमान आपको हम दे देंगे तो इस परकार से CISI का अंतर में इस परकार से निकाल सकता हूँ रोल क्या है आपका 3x plus 1 और x क्या है तो x आपका यह वला है ठीक है टाइमिंग आपको 3 साले केस में यह आप लिकेबल होता है जैसे मैं कोशन आपको मना के देता हूँ इसी पर बेस्ट जैसे एक last question मैं आपको दे रहा हूँ फिर मैं आपको लेके चलूँगा इसका अगला concept पर अगला concept क्या होगा फ्रोड सा आप टाइम देना पड़ेगा आपको मैं सब्सक्राइब लेता हूँ दोस्तों rate 16 to by 3% ये ले लिया rate लिया 16 to by 3% मैंने लिया मैं इधर ही फ्रोड रखता हूँ इधर ही रखता हूँ ताकि आपको समझे रहा है rate लिया 16 to by 3% ये लिया और time लिया दोस्तों हम लोग 3 साल लिया टाइम लिया 3 साल ये हो गया principle नहीं मालूम निकालना है आपको amount नहीं मालूम निकालना है आपको मैंने लिया ci si का अंतर ऐसा ले रहा हूँ जो आपको पता चल जागा ये ले लिया मैंने आपको 950 रख़ई है ये 95 रख़ई है 95 रख़ई है मैंने ले लिया ठीक है मैं कह सुच आपको मालूम चल गया होगा और आपसे मैंने पूछा क्या कि आप निकालो इसका ci निकालो ci of third year minus ci of second year ये आपको निकालना है ये निकालना है तो rule is rule rule क्या है दोस्तों मैंने तुम बताया था कि अगर हमारा rate break करने के बाद one by a आएगा तो क्या करते हम लोग a q करेंगे और यहाँ पर तीन बार है तो यहाँ पर क्या करेंगे दो बार यह ने सिखायते है आपको दो बार रखो ठीक है और यहाँ पर एक बार यहाँ से एक बार यहाँ से एक बार और यहाँ से एक बस यह काम करना फटाबर फटाबर लाइन को डो करना है उपर में तीन बार रहेगा क्यों तो निचे की नदो बार रहेगा है ना उसका फिर मैं एक पर निकालो तो यहां पर A तीन बार रहेगा और निचे आपका 1 बनेगा तो आए मैं इस बात को समझाने का प्रयास करता हूं यह कैसे पॉसिवल है तो जहां तक हम देख पा रहे हैं कि हमारे पास जो रेट है मेरे पहरे साथी हो वह है कितना साड़े बार परशंट तो इसका मतलब क्या निकिलेगा 1 बाई 6 कुछ तो बोलिए है र कमान हमारे पास दिया है 16 to by 3% और जिसका मान होता है 1 by 6 होता है तो 6 का क्यू करो तो यहां पर आजागा 6 का क्यू तो हम क्या लिखेंगे यहां पर 3 बार लिखेंगे 6 square 6 square 6 square तो यह कितना आजागा 36 यह आजागा 36 यह आजागा 36 हाँ या ना अब मैं क्या लिखता हूँ दोस्तों मतलब यहाँ पर 6 यहाँ पर 6 और यहाँ पर 6 और यहाँ पर 1 यह लिखता हूँ यह तिन बार यह लिखेंगा हम लोग अब यह कैसे आता है तो आप देखें ध्यान से यहाँ से निकाले 1 by 6 यह आ गया यहां से निकाले one by six यह आ गया उसके बाद मैंने यहां से निकाला आगा और six यहां आ गया अब यह देखा कि यहां से निकालने के बाद यहां आ गया लेकिन इसके लबाद तीन जगह पैसे हैं और तीन जगह से मैं निकालागा यह या मैं यहाँ पर ऐसे करता हूँ, यहाँ ज़ने यहाँ करता हूँ, यहाँ से यहाँ से यहाँור, ओर यह ज़ने हैं falta सबका मैं निकालूँ कितना, one by six निकालूँगा, हाँ यह हे न खुछ तो बोल दीजिए तो यह हमारा बनेगा, तो दोस्तु प्रिंस्पल में आपको 208 दे रहा हूँ 200 यहां हो गया एमाण की मैं बात करो दोस्तों तो एमाण कितना हो जाएगा हाँ very good 340 हो जाएगा 343 यह हो जाएगा हमें निकालना है यह दिया हुआ है CI निकालना है चलो ठीक है CI निकालना है तो CI तो आपको दीख रहा होगा 36 36 36 68 108 हो गया 18 11 तो 108 जोड़ दीजिए 108 और 19 जोड़ दीजिए तो 107 यह नहीं है गगा 127 आजागा है हाँ पर अब देखे इन दूनों के बीज कंदर CI of 3rd year, CI of 2nd year तो यह साथ आगा इसका अंदर मैंने यह पर साथ कर दिया कोई समस्य किसी बच्चो को चुकि देखो इसको जोड़ेंगे फिर इसको जोड़ेंगे तो यह दूनों चीज दू बार जोड़ा रहा हो तो मैं इसको अड़ा दिया तो इस बच्चा क्या हमरे पास तो यह हमारे पास है कितना स्याहिसाइक अंतर वाबो यह न होता तैं होता होता ही होता स्याहिसाइक अंतर है तो दीन है और 19 कंमेहन हमारे पास दिया है 900 꾹ी एक हमार कितना को जा tard 500 रुपईया तो 500 से मैं सब में गुना करूँगा सब में गुना करूँगा जो भी आएगा सब क्या होगा मेरा एंसर होगा यह आएगा 3500 यह आएगा कितना अपका डबल जिरू साइस पच्छे 135 यह मैं ऐसे कर लेता हूँ 35 के 5 बचा कितना 3 60 63 इतना जागा तो इस पर कार सब को गुना करके अंसर को ला सकते हैं तो मैंने आपको यह बताया कि देखो CISI का अंतर होगा 6 6 12 16 19 या मैंने एक बताया था और रूल कि मालने जिए आर पर्षेन का मान हमारे पास 1 बै एक्स आयागा तो यह इस आई के जो अंतर होगा हमारे पास क्या होगा 3x प्लस 1 होता है मैं उसी को बेज बना कर मैंने को संट को बनाया था क्यूं चूंकि हमारा रेट जो था 1 बै 6 था और उन बै 6 का मतलब मैं क्या कर दिया कि 3 इंटू 6 प्लस 1 करेंगे तो आया कितना आपका 19 आगा और 19 का मान हमारे पास क्या है तो 45 बैस हो बाकि सब के सब में यहाँ पर निकाल दिये तो मैं आपको यह कोशन सिर्फ एक इजम को पाइंट वी से नहीं बलकि यहाँ भी मैज कुछ हैगा और उहाँ पर आगर आपको CI का कोशन आएगा तो सभी कोशन में यह अपलिके बोलोगा इस्क्रि में समय नहीं वेस्ट टार रहा हूं और चाहूंगा कि आप भी समया वेस्ट ना करें और ओर यह कोशन और सिर्फ और सिर्फ आपके लिए रहेगा हाँ बना हिए अपर दोस्तों रेंट मैं ले रहा हो यहंंपर रेंट सपोस यहां पर मैं लेता हूँ 14 to by 7% यह लिया rate टाइम लिया 3 साल और आप से मैंने पुछा कि C I S I का जो अंतर है वह 110 रुपया है तो आप मुझे प्रिंसिपल निकाल दो और आप मुझे C I of 3rd year माइनस C I of 2nd year यह ग्याद करते हैं जल्दी से बनाएंगे पड़ा पर दोस्तों मैं बड़ा समय दे रहा हूं आपको चलिए उमीद करते हैं दोस्तों अब तक आप लोग बना लिए होंगे और अगर नहीं बनाए होंगे तो वीडियो को पॉस किजिए और दिन बनाना इशार्ट किजिए आप लोग हमसे पुछा क्या कि यह सब रफ्ली आइडिया में दे रहा हूं रफ्ली आइडिया इस सब पुल लिखने में बत्तर नहीं है इसलिए चुको यहाँ पर करो आप यूज करें गे तो साथ का यूज करें गए कर साइक अंतर यह होता है तो साथ सा चवदा और साथ एकी सब एक बाइस बाइस इनिट कमान हमारे पास है कितना है 22 unit का मान हमारे पास क्या है दोस्तों 110 तो कितना गुना है पचास सरी यह बाइस इनिट है तो बाइस पच्छे 110 हो गया है यहाँ पर बाइस इनिट है सौरी यह आपका बाइस इनिट है 22 निट तो 22 में कितना से गुना करेंगे पांच से गुना करेंगे इन आएगा तो आप पांच से इहां गुना करेंगे पांच से इहां गुना करेंगे और पांच से इहां गुना करेंगे सब के सब एंसर आकर आपका बैठ जाएगा आएगा नहीं आएगा, 12.60, 5.25 यह हो जाएगा, 3.15 के 5, बचा कितना 1, 25 के 20, 25 के बचा 2, 5.25 दो 17, यह हो जाएगा हमारा प्रिंस्पाल, कोई डाउर किसी बचा को? यह नहीं आएगा, 5.25 के 5, 1 बचेगा, 5.25 के 20, 25 के 1, 2, 5.25 दो 17, बिल्कुर सही है, और यहाँ पर देखेंगे, तो 8.40 आएगा, तो दोस्तों, यह सौट करने के लिए मैं आपको बताया, एक्जाम में पूरा लेखना के ज़रुरत आपको नहीं था, बस सौट आइडिया ल लेकिन, जब rate of interest अलग-अलग हो जाए, पहले बर्स के लिए अलग होगा, दूसरे बर्स के लिए अलग होगा, तो इस केस में हम क्या करेंगे, जैसे पिछले वाले वीडियो आपने देखा होगा, कि टाइम मेंने 2 सल जब समया होगा, तो हर एक साल का rate of interest मैंने sim रखा, फि फिर वैसा rate लिया जो आपको 2, 3, 4, 5 पर वेजट हो, तो उस सारे कुछ में आपको इहां बेडिस करने वाला है, पहले इसको अच्छे सो नोट केजिए, पिर आगे मैं बढ़ता हो लेकर आपको, तो दोस्तों, अब मालने जीए, नेक्स वोसर हमारा कुछ इस परकार से रह कर दिया हुआ है, इस परकार से दिया है, और प्रिंसपल के केस में आपको दे दिया है, बहतर सर रपईया, प्रिंसपल आपको दे दिया है, बहतर सर रपईया, प्रिंसपल दिया है, बहतर सर रपईया, तो बाकि सा पूछ देगा, एमान गयाद करें, प्रिंसपल गयाद क के लिए है for first year, यह first year के लिए, यह second year और यह हो गए आपका third year, मतब rate आपको हर एक साल का अलग अलग देगा, उस case में हमारा rules क्या काम करेगा, इसके जनकारी में इस परकार के questions कमें जनकारी अगले वीडियो में बना कर आपको देगा, ठीक है, तो दोस्तों, मैं एक वीडियो आपको इसी पर विस्ट, एक और लेकर आऊंगा, जो कि आपको दो बर्स नहीं, बलकि कि तीन बर्स पर विस्ट, आपका R1, R2, R3 कुछ भी दिया रहेगा, या rate अगर 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 कुछ भी दिया रहेगा, उस case में हम तीन बर्स के लिए क्या क्या कर सकते हैं, इसकी पूरी जनकारी, कॉंप्लिट जनकारी में आपको अगले वडियो में देऊंगा, और देन उसके बाद में लेके चलूँगा, आपको कोर्शन ट्रैक्टिस करवाऊंगा, कि कोर्शन किस पर करती जनमें आएगा, और आपको एप्रोच क्या लगानी है, ठीके मेरे साथियों, तो चलिए, मैं उनको भरोसा दिनाना चाहूँगा, भरोसा यकिन दिनाना चाहूँगा, ठोड़ा साप वेट करेंगे, आपको हर एकी समझ में आएगा, CI में ऐसा एक भी परशन नहीं होगा, जो आपको परसान कर देगा, मैं दावा कर सकता हूँ, बस यही कहना चाहूँगा, कि अगर नहीं आप आ रही है, तो हो सकता है कि आप मैट्स के साथ, जो आप करलेशन है, दोस्तों, बहुत लंबा दिन से चूटा होगा है, बहुत सर ऐसे बच्चे होते हैं, जो मैट्री के पास मैट्स चुनने का भी मौका मिलता है, अब इसलिए आपको बता होगा, कि वैसे चीज करना पड़ेगा, तो हो सकता है कि आपको मैट्स के साथ, लेसन बहुत दिन से चूटा होगा, तो आप बढ़ा टाइम देजिए, पहले आपको बढ़िया सरगणना पड़ेगा, साफ करना पड़ेगा, देन उसके बाद आपको नए आरुपाम आपको देंगे, मैट्स में, मैट्स में आपको सिखने के लिए समझने के लिए टाइम चाहिए होता है, प्रैक्टिस आपको जबरस्त करने पड़ेगे, इसमें कोई इसका सौटकट नहीं है, तो चलिए, मैं आपको इसी भारवसे के साथ दोस्तों, आगले वीडियो मिलना हो, तब तक आप लोग अपन नगा पढ़ाई करते रहे, तैंक यू सो मुच टोल अप्यों गाई, बाइ-बाइ, टेक्यूर.